हारत माता की जय! साथ्यों, आपका ये होस्ला, आपका शावरिय और माभारती के मान सम्मान की रक्षा के लिए आपका समर्पन और तुल्निया है आपकी जिवर्ता भी दुनिया में किसी से भी कम नहीं है जिन कठीन परिस्थितियों में जिस उंचाई पर आप मा भारती की ढाल बन करके उसकी रक्षा करते हैं उसकी सेवा करते हैं उसका मुखाबला पूरे बिश्व में कोई नहीं कर सकता है आपका साहस उस उंचाई से भी उंचा है जहां आप तैनाथ है आपका अंडिश्चा है उस गाटी से भी सक्त है जिसको रोज आप उपने कड़ों से नापते आपकी भुजाएं उन चट्टानों जैसी मजबूत है जो आपके इर्दगिर्द खड़ी है आपकी इच्छाशक्ती आस पास के परवतों जितनी अटल है आज आपके बीच आकर मैं इसे महसूस कर रहा साथ्षाथ अपनी आँखों से इसे देख रहा साथ्यों जब देश की रख्षाश आपके हाथों में है आपके मजबूत इरादों में है तो एक अटूट विश्वास है जर मुझे नहीं पूरे देश को अटूट विश्वास है और देश निश्चिन्द भी है आप जब सरहक पर डटे है तो यही बात पंतेख देश्वासी को देश के लिए दिन रात काम करने के लिए प्रेवित करती है आत्म निर भर भारत का संकर्ट आप लोगों के कारण आपके त्याग परिदान पुरसात के कारण और मजबुद होता है और अभी जो आपने और आपके साथियों ने बीरता दिखाई है उसने पूरी दुनिया में ये संदेश दिया है कि भारत की ताकत क्या है और मैं मेरे सामने महिला भोजियों को भी देख रहा हूं युद्ध के मैदान में सीमा पर ये दरश अपने आपको प्रेणा देता है साथियों राष्ट कवी रामधारी सी दिनकर्जी ने लिखा था जिनके सिहनाद से सहमी जिनके सिहनाद से सहमी धर्ती रही अभी धर्ती रही अभी तक डोल कलम आज उनकी जय बोल कलम आज उनकी जय बोल तो मैं आज अपनी बानी से आपकी जय बोलता हूं आपका अभिननन करता हूं मगलवान गहटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनः स्रद्धाजली अर्पित करता हूं इन में पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे उनके प्राकरम उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जयकारा कर रही है आज हर देशवाजी का सीर आपके सामने अपने देश के वीज सैनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक हो करके नमन खरता है आज हर भारतिय की छाती आपकी बीरता और प्राकरम से फुली हुई है साथ्यों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती फुन्य हुई है बीर सपुतों के शौरी और प्राकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुए है लेख लद्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के थंडे पानी की धारा तक हर चोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंक्यर पत्थर भारतिय साइनिकों के पराकरम की गवाही देते है 14 कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुरिया ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथाएं गर गर में गुंज रही हैं और भारत माता के दुष्ट किस्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वही देखी हैं और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो ये पूरा हिस्सा ये भारत का मस्तख है एक सो तीस करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है कि भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्थी है इस धर्थी ने कुशत पगुला रिन पोच्छे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है ये रिन पोच्छे के ही उनी के फैरन जिनोंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया दिम पोच्छे के गुवाई में यहां अलगाव पंदा करने की हर साधीस को लद्दा के राष्ट भक्त जनता ने नाकाम किया ये उनी के प्रेरक प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लद्दाक स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लद्दाक के लोग हर स्थर पर चाए वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक रहो राष्ट को ससक्त करने के लिए अदभूत योगदान दे रहें साथियों हमारी यहां कहां जाता है खड़गेन आक्रम्य बंजीत हर खड़गेन आक्रम्य बुन्जीत हर वीर भोग्या वसुंद्रा यानि वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरच्छा तो हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमालय जितना ही ऊंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूँ आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसने हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हमलों को अत्याचारों का मुहतोर जवाब दिया है हम और यह अमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसुरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्सन्य चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्श्मान करके चलते हैं इसी प्रेणरा से हर आकर्मन के बाद भारत और ससक्तव करूब्रा है साथियों रास्त की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई श्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता वीरता ही शांती की पूर्वशर्ट होती है भारत आज जल थल नग और अंत्रिक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्याण ही है भारत आज आधुनिक अस्त्रत सस्त्र का निर्वार कर रहा है दुनिया के आधुनिक से आधुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आधुनिक इंफास्त्रत का निर्वार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या पिर शांती की बात जब भी जबरत पड़ी है विश्व ने हमारे भीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसान योग की हुमेनिटी की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत इस मही महान संस्कृति को साबिट करने वाले अगवा लीडर को साथियों महान संत तिर्वल्नुवर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांडः वडी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कह यानि शौर्य सम्मान मर्यादापुन ब्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गुव किसी भी देश की सेना का प्रतिव होते हैं भारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारवाद का यूग समयत्त हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से बदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही अवसर है और विकासवाद ही बविश्य का आधार भी है बीति शतारवद्यों ने बीति शतारवद्यों में विस्तारवाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा ही किया मानवता को विनास करने का प्रयास किया विस्तारवाद की जीत जब किसी पर सवार हुए है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ यो ये न भुले इत्यास गवा है कि ऐसी ताकतें मिट गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तार वाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व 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 वाद को समर्पीत है और विकास की खुली स्पर्धा का स्वाधत कर रहा है साथियों जब जब मैं रास्त रक्षा से जुड़े किसी निल्डे के बारे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समरण करता हूँ जब भी मैं रास्त रक्षा के विशे में सोचता हूँ तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का समरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी वेवीर माताओं दूसरी वेवीर माताओं जिन्हों ने आप जैसे प्रमात पराक्रमी योद्धाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का समरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोटी यही है इसी कसोटी पर चलते हुए आपके सम्मान आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच चप्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आदुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ध्यान देते रहे हैं अब देश में बॉर्डर इंफ्रस्रेक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया आजा है इससे बॉर्डर इरिया बॉर्डर इरिया डेवलप्पेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग ये भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं मैं बहतर समनवाई के लिए लबने समय से जिसकी आशा थी वो चीफ आप डिफेंस स्टाप के पत का गठन करने की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरे से लेकर सिख्षा तक की सही व्यवस्ता के लिए लगातार काम बेश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनिकों को मजबूत कर रहा है साथियों भगवान गवतम बुन्प ने तहां है साहस का सम्मंद परतिवद्धता से है कन्विक्शन से है साहस करुणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्त के में पक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्या साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकास्था है देश को आप पर करव है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे आइटी बीपी के जमान हो बीएसेट के साथी हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो समीक हो आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिलाकर माभारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेक आपदाओं से एक सांथ और पूरी जड़ता से लड़ रहा है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्राप्त करते रहे हैं विजय प्राप्त करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस बारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सब सरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनेों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वार दिलाने आया हूं हम एक ससत्य और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जम मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल भीज़़़व और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक मार आप सभी का रवे से बहुत पर अभिननर करता हूं बहुत पर धनिवाद करता हूं मेरे जान पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 और पारता है